अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं अस्मा अंजुम। आज के वीडियो में हम देखेंगे NATURE OF MATHS। तो NATURE OF MATHS में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पेन ले लेते हैं और इसका कंटेंट क्या है वो हम देखेंगे। और दिसंबर की तैयारी के लिए है ये, दिसंबर 2023 जो एग्ज़ाम होगा CTET का, उसकी तैयारी के लिए हम देख लेते हैं एक टॉपिक हमारा NATURE OF MATHS। अब देखिए यहाँ पर इस टॉपिक पे 1 मार्क के लिए कंपलसरी क्वेश्चन आता ही है, एक क्वेश्चन तो भी इस पे पूछा जाता है। तो इसके पॉइंट क्या क्या हम देखेंगे। नेचर कैसा होना चाहिए मैथ्स का, कनेक्टेड विथ रियल लाइफ, के जो नेचर है मैथ्स का या जो मैथ्स है हमारा वो रियल लाइफ से कनेक्ट होना चाहिए। तो ये तो है क्या, जो, अ, मैथ्स है वो रियल लाइफ से कनेक्ट ही है। उसके अलावा मैथमेलाइजेशन आना चाहिए बच्चे को, यानी कि मैथ्स इस तरह से आप बच्चे को पढ़ाओ कि बच्चा अपनी डेली लाइफ में मैथ्स की लैंग्वेज को यूज़ कर सके, तो उसे मैथमेलाइजेशन आना चाहिए, यानी कि बच्चा मैथ्स की लैंग्वेज बोल सकना चाहिए। इंटीग्रेटेड विथ अदर सब्जेक्ट, यानी कि मैथ्स कैसा होना चाहिए, अदर सब्जेक्ट्स के साथ इंटीग्रेट होकर आना चाहिए या अदर सब्जेक्ट में इसका इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर आप साइंस पढ़ते हैं, आप ज्योग्राफी पढ़ते हैं, तो क्या उसमें मैथ्स के नंबर यूज़ नहीं होते? होते हैं। आप हिस्ट्री देख लो, ईयर है, डेट है, तो इसमें क्या नंबर यूज़ नहीं होते? तो ये होते हैं। तो आप देखो मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको अदर सब्जेक्ट के साथ इंटीग्रेट होकर नज़र आता है, यानी कि उसके साथ मिला हुआ नज़र आता है। तो मैथ्स कैसा होना चाहिए? इंटीग्रेटेड होना चाहिए, यानी कि अदर सब्जेक्ट के साथ इंटीग्रेट होकर आना चाहिए, अदर सब्जेक्ट के साथ इसका कनेक्शन होना है। मैथमेटिक्स इज़ अ टूल, के मैथ्स क्या है, एक हथियार है। क्यों? क्योंकि ये डेली लाइफ में यूज़ में आता है। Mathematics is a form of arts, के अगर बच्चा मैथ्स कर पा रहा है तो ये भी क्या है, एक आर्ट्स है। मैथ्स इज़ अ लैंग्वेज, कि मैथ्स की अपनी लैंग्वेज होती है, उसके अपने सिम्बॉल्स होते हैं जो मैथ्स की हम लैंग्वेज को यूज़ करते हैं। तो मैथ्स की अपनी क्या होती है, लैंग्वेज होती है। उसके अलावा है कि हम अदर पॉइंट उसके देखें, पेन ले लेते। मैथ्स इज़ अ लैंग्वेज, अब मैथ्स की अपनी लैंग्वेज है, हमें पता है। It is based on logical reasoning, के जो मैथ्स है ना वो लॉजिकल रीजनिंग पर बेस्ड है, यानी कि हमें रीजनिंग यूज़ करना पड़ता है और हम लॉजिक लगाते हैं। अब अगर आप, अ, पूछे गए क्वेश्चंस में अगर आप ऑप्शंस देखेंगे तो लॉजिकल रीजनिंग आपको आ जाएगा कि क्या मैथ्स में लॉजिकल रीजनिंग यूज़ होती है, या फिर मैथ्स ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें लॉजिकल रीजनिंग यूज़ में लाई जाती है। Mathematical concept are abstract in nature. अब देखिए मैथ, ये सॉरी एब्स्ट्रैक्ट होना चाहिए, यहाँ पे स्पेलिंग हो गई, एब्स्ट्रैक्ट इन नेचर के मैथ्स के जो टॉपिक है ना, या मैथ्स ये जो एक सब्जेक्ट है ये एब्स्ट्रैक्ट है। एब्स्ट्रैक्ट यानी कि क्या, उर्दू मीडियम के लिए लिख देती हूँ मुजर्रिद, यानी कि क्या कि आप जिसको सिर्फ इमेजिन कर सकते हैं, या इनके कॉन्क्रीट नहीं है, ये ठोस नहीं है, एब्स्ट्रैक्ट नेचर है। आपको सिर्फ इसे इमेजिनेशन में लाकर इसे समझना होगा कि आपको कहीं भी एडिशन नज़र आता है क्या, सब्सट्रैक्शन नज़र आता है क्या, नहीं। तो इसके जो कंसेप्ट है वो कैसे है, एब्स्ट्रैक्ट है, यानी कि मुजर्रिद है। Math, maths is logical in nature, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। मैथमेटिक्स या फिर मैथ्स के जो कंसेप्ट है वो बेस्ड है on deductive reasoning. Deductive reasoning पे ये बेस्ड होते हैं मैथ्स के concept. Mathematics in a mathematics classroom emphasis should be on mathematical process and reasoning. अब देखिए मैथ्स की जो क्लास है तो उस पर ज़्यादातर हम लॉजिकल रीजनिंग पे फोकस करते हैं। एक और चीज़ ये है कि मैथ्स में ना हम उसके प्रोसीजर, प्रोसीजर पर फोकस नहीं करते हैं, बल्कि हम कंसेप्ट पर हम इसके फोकस करते हैं, यानी कि हम बच्चे को कंसेप्चुअल नॉलेज ज़्यादा देना चाहते हैं, प्रोसीजर पर नहीं। प्रोसीजर का मतलब क्या हो जाएगा कि, कि हम सिर्फ रटा रहे बच्चे को वो प्रोसेस के लिए। अब हम देखेंगे कि क्वेश्चंस इस पे कैसे पूछे जाते हैं या कैसे पूछे गए हैं। Given below are two statement mark as assertion and reason are. Assertion दिया गया है, mathematics curriculum in primary school must progress from concrete to abstract. देखिए अब एब्स्ट्रैक्ट नेचर का है ना मैथ्स, तो प्राइमरी लेवल पे आप इसे कॉन्क्रीट से एब्स्ट्रैक्ट की तरफ लेकर जाओ। फॉर एग्जांपल एडिशन, अब एडिशन बच्चे को नज़र आने वाला है क्या? नहीं। कैसे करेंगे कि, अ, टू बॉल यूज़ किए प्लस वन बॉल और ले लिए और इसको ऐड करो और बोलो बच्चे को ये कितने हुए, तो वो बोलेंगे थ्री। तो आप कॉन्क्रीट मटेरियल के थ्रू उसको एडिशन बता सकते हैं ना। तो एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट जो भी है तो आप कॉन्क्रीट मटेरियल यूज़ करके आप बच्चे को हर एक में नहीं कर सकते, लेकिन जहां आप कर सकते हैं वहां करके तो बता सकते हैं ना प्राइमरी लेवल पे। तो ये बिल्कुल राइट है, असर्शन इसका राइट है। Primary class student are primary class students start doing mathematics without thinking, कि बच्चे सोचे बिना ही प्राइमरी लेवल पे मैथ्स करते हैं, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, तो ये रॉन्ग हो गया। यानी कि आपके पास असर्शन जो है वो राइट है और जो रीज़न है वो रॉन्ग है। तो अब हम देखेंगे ऑप्शन हमारे। तो फर्स्ट ऑप्शन है both A and R are true, तो अभी हमने देखे कि आर ट्रू नहीं है तो कैंसिल हो गया। Both A and R true, ये भी रॉन्ग हो गया। ए इज़ ट्रू ये राइट है और आर इज़ फॉल्स ये राइट है कि आर गलत था। ए इज़ फॉल्स ये वाला ऑप्शन कैंसिल हो गया। तो हमारा आंसर क्या होगा, option number third. Next question है Which of the following is not desirable for the professional development of mathematics teacher? अब इनमें से वो कौन सी चीज़ नहीं टीचर ने फॉलो करनी चाहिए, देख लीजिए। Attending workshop and seminar on maths, ये करना चाहिए, नॉलेज इंक्रीज होंगी। डेवलपिंग टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज, ये भी करना चाहिए, टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज को डेवलप करना चाहिए। Minimum interaction with other mathematics teacher working in same school और इन नेबरहुड स्कूल। अब देखिए इंटरेक्शन तो करना ही है टीचर ने टीचर के साथ, बच्चों ने बच्चों के साथ, लेकिन यहाँ पे मिनिमम बोल रहे हैं, मिनिमम यानी कि कम से ज़्यादा, कम से कम मतलब, तो ये रॉन्ग हो गया कि आप कम से कम बातचीत करेंगे, इंटरेक्शन करेंगे क्या टीचर के साथ, सेम स्कूल में है या बाजू के स्कूल में है तो पड़ोस के स्कूल में तो नहीं, ये बिल्कुल रॉन्ग हो गया। Participating in faculty development programs, तो इसमें भी टीचर ने पार्टिसिपेट करना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा हमारा आंसर। नेक्स्ट है which of the following could not be a contributing factor towards under achievement in mathematics. अब मैथमेटिक्स को लेके इनमें से कौन सा वो फैक्टर्स नहीं होगा। सोशल कल्चर बैकग्राउंड ये इफ़ेक्ट करेगा क्या? ये बिल्कुल भी असर करेगा कि किस बैकग्राउंड से आ रहे हैं, या जो सोशल कल्चर बैकग्राउंड है वो इफ़ेक्ट करता ही है। टीचर्स बिलीव्स अबाउट स्टूडेंट, ये बिल्कुल करेगा, टीचर का बिलीव्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो ये बिल्कुल करेगा, बच्चे पर असर होता है इसका। लैंग्वेज ऑफ इंस्ट्रक्शन, ये भी असर करेगा कि टीचर की लैंग्वेज बच्चा समझ पा रहे हैं या नहीं, या बच्चे की लैंग्वेज भी टीचर ने समझना चाहिए, लेकिन यहाँ लैंग्वेज ऑफ इंस्ट्रक्शन है तो हम टीचर की बात लेंगे। और जेंडर डिफरेंस, अब ये जेंडर डिफरेंस किसी भी तरह किसी भी तरह से यहाँ पे, अ, कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स नहीं रहेगा, अ, अचीवमेंट के लिए, तो ऑप्शन होगा हमारा आंस-, अ, option number four, gender difference. Which of the following statement is not true, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, सही नहीं है। Mathematics is discipline with mostly abstract concept, हाँ ये तो बिल्कुल है कि जो मैथ्स है उसमें एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट होते हैं, ये बिल्कुल राइट है। There is just one correct way of approaching the solution to mathematical problem, ये बिल्कुल गलत है, ये नहीं है राइट। अब देखिए यहाँ लॉजिकल रीजनिंग यूज़ करता है बच्चा और हर एक अलग-अलग तरह से सोल्यूशन को निकाल सकता है। फॉर एग्जांपल देखिए कि अगर यहाँ पे थर्टी फाइव प्लस टेन करो तो ये कितना होगा, तो एक बच्चा ना इसको तोड़ के भी कर सकता है, वो thirty plus five plus ten करके भी एडिशन कर सकता है। तो ये बिल्कुल रॉन्ग हो गया कि एक ही तरीका है क्या मैथ्स करने का, नहीं, अलग-अलग वे से भी बच्चा कर सकता है। People who can not read और राइट ऑल्सो हैव मैथमेटिकल नॉलेज, ये बिल्कुल सही है। Most of the सब branches of mathematics are interconnected, ये तो बिल्कुल राइट है, तो ऑप्शन नंबर टू हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not true about nature of concept in mathematics. कौन सा स्टेटमेंट इसमें से ट्रू नहीं है, सही नहीं है। Mathematical concept are abstract in nature, बिल्कुल सही है। In mathematics concept are linear arrangement, कि जो मैथमेटिक्स है ना वो लीनियरली अरेंज्ड होती है, तो ये कैंसिल हो गया। Mathematical concept are logical in nature, ये बिल्कुल राइट है। In mathematics concept are based on deductive reasoning, ये भी राइट है। तो लीनियर नेचर में है क्या, एक जैसे ही चलने वाली चीज़ है क्या कभी? ये नहीं, बच्चे अलग-अलग तरह से भी कर सकते हैं, डिफरेंट वे में भी उसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट है, which of the following statement is are true about the nature of mathematics, कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें से ट्रू है। पहला है कि mathematics can be understood as science of pattern, हाँ ये बिल्कुल राइट है। दूसरा है कि mathematics explore possible relationship among abstraction, ये भी राइट है कि आप वो अलग-अलग तरह से बच्चे को करके बता सकते हैं, बच्चा वो एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट को अलग-अलग तरह से एक्सप्लोर कर सकता है, ये भी राइट हो गया। सी है as mathematics is based on logic, के लॉजिक पे बेस्ड है, ये बिल्कुल राइट है। There is a very limited, ये निगेटिव पॉइंट आ गया यहाँ पे, तो लिमिटेड आ गया और लिमिटेड तो ये है ही नहीं, तो very limited space for creativity in mathematics, तो ये रॉन्ग हो गया। तो आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, अ, नहीं ऑप्शन नंबर वन होगा ए एंड बी। नेक्स्ट है which of the following is not true about nature of mathematics, के मैथमेटिक्स के नेचर के हिसाब से इनमें से कौन सी चीज़ सही नहीं है। It is based on logical reasoning, ये राइट है। It has its own unique language and symbols, ये भी राइट है। It is abstract in nature, ये भी राइट है। It has a very limited application in other discipline, तो ये रॉन्ग है कि बहुत लिमिटेड एप्लीकेशन है क्या अदर डिसिप्लिन अदर सब्जेक्ट के साथ, या बहुत ही लिमिटेड है क्या ये, बिल्कुल भी नहीं, तो ये वाला रॉन्ग हो गया। तो वही हमारा आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हमारा आंसर होगा। तो देखिए इस पे एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है और वन मार्क का क्वेश्चन आता ही है NATURE OF MATHS पर। ASAR INSTITUTE से CTET दिसंबर 2023 के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन बैचेस स्टार्ट हो जाएँगी सिक्सटीन्थ अक्टूबर से। दोनों ही होंगी ये, ऑनलाइन और ऑफलाइन। ऑनलाइन होंगी ये टीचमिंट ऐप पर, और आप इसके ग्रुप में पहले ऐड होना है आपको। पेड बैच होंगी ये टीचमिंट ऐप पर, जहाँ रिकॉर्डेड वीडियोस भी अवेलेबल हो जाएँगे। और ऑनलाइन ऑफलाइन के लिए यहाँ पे एड्रेस दिया गया है और कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिया गया है, आप व्हाट्सअप मैसेज या कॉल कर सकते हैं।
ग्रुप में ऐड होने के लिए। डेली लाइव लेक्चर होंगे, अगर आप लाइव अटेंड नहीं कर पाए तो रिकॉर्डेड लेक्चर अवेलेबल हो जाएंगे, ऑल सब्जेक्ट के नोट्स होंगे और टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल हो जाएंगी एग्ज़ाम से पहले। तो सिक्सटीन अक्टूबर से ये बैच स्टार्ट हो जाएंगी पेपर फर्स्ट एंड सेकंड सभी के लिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।